आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि प्रिंट कॉन्फ़िगरेशन आपको कैसे करना है Tally Prime में। जब आप Tally Prime के सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं तो वहाँ पे प्रिंट का जो कॉन्फ़िगरेशन है उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं एंड उन सारे ऑप्शंस को यहाँ एक ही वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो यहाँ देखिए प्रिंट पे हम जाते हैं और हम कॉन्फ़िगरेशन पे जाते हैं तो यहाँ आप देखेंगे प्रिंट प्रीव्यू से रिलेटेड, प्रिंट कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कि आपको यहाँ पे शो होते हैं। तो वन टू वन हम सारे ऑप्शंस के यूजेस में आपको बताऊंगी कि कैसे आपको यूज़ करना है और कैसे उस ऑप्शन को अगर आप इनेबल करना चाहें तो आप कैसे इनेबल करेंगे, डिसेबल करना चाहें तो आप कैसे डिसेबल करेंगे। अब मान लीजिए कि आपके सीनियर आपसे कहते हैं कि जो आपका इनवॉइस है उसको आपको सिंपल फॉर्मेट में प्रिंट करना है, तो कैसे करेंगे? उस टाइम आपकी बत्ती गुल हो जाएगी अगर आपको वो ऑप्शन पता नहीं होगा। तो डोंट वरी, आप मेरे चैनल को फॉलो करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो डेफिनेटली हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको Suman Education Hub चैनल पे मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने एक वाउचर ओपन कर लिया है और प्रिंट पे हम जाएंगे, उसके बाद कॉन्फ़िगर पे जाएंगे, सबसे टॉप पे जो ऑप्शन है उस ऑप्शन को हम यस कर देंगे और उसके बाद मैंने क्लिक कर दिया है प्रिंट प्रीव्यू पे। अब आप यहाँ देखेंगे तो जो आपका इनवॉइस है वो सिंपल फॉर्मेट में शो हो रहा है। इस तरीके से आप प्रिंट ले सकते हैं। और अगर आपको फिर से बैक जैसे पहले था वैसे ही करना है तो यूज़ सिंपल फॉर्मेट इस ऑप्शन को एंटर प्रेस करके सेव कर देंगे तो जैसे पहला आपका इनवॉइस का फॉर्मेट था उस फॉर्मेट में आप अपने इनवॉइस को फिर से कर सकते हैं। तो इट्स डिपेंड ऑन यू कि आप सिंपल फॉर्मेट में करना चाहते हैं या फिर सिंपल फॉर्मेट में नहीं करना चाहते हैं। अब यहीं पे प्रिंट में हम सेकेंड ऑप्शन देखेंगे, show customer seal and signature. अगर इस ऑप्शन को आप यस करते हैं तो आपके बिल में आप जब नीचे जाएंगे स्क्रॉल डाउन करके तो यहाँ पे एक ऑप्शन इनेबल हो जाएगा जिसमें कि कस्टमर का सील एंड सिग्नेचर वाला ऑप्शन शो होगा। अगर इस ऑप्शन को आप यूज़ करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को भी आप इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डिसेबल करना चाहते हैं तो सेम आपको वहीं पे जाना है और वहाँ पे जाके एंटर प्रेस कर देना है, नो हो जाएगा। और अगेन मैं आपको प्रीव्यू शो करती हूँ तो आप नीचे जब स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए जो वो ऑप्शन था अब वो ऑप्शन हट चुका है। तो अगर आप लोग चाहें तो मुझे थैंक यू कह सकते हैं कमेंट्स में, जो भी अगर मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताती हूँ। थर्ड ऑप्शन है show serial number, quantity and quantity with alternate unit. ये ऑप्शन जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट Tally Prime में इनेबल होते हैं। तो आप देखेंगे इनवॉइस में सीरियल नंबर अगर आप रखना चाहते हैं तो सीरियल नंबर आपको यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद टैक्स वाला, रेट वाला, क्वांटिटी वाला, तो ये कॉमन यूजेस हैं, ये इनेबल होने ही चाहिए आपके सेल्स इनवॉइस के फॉर्मेट में। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन को देख लेते हैं। तो show alternate unit in separate invoice. तो अगर आप ऑल्टरनेट यूनिट, जैसे कि यूनिट पीसेस में, नंबर में, केजी में, ग्राम में होते हैं और इसका ऑल्टरनेट यूनिट होता है, जैसे केजी का ग्राम होता है, और उसको आप देखना चाहते हैं, यानी कि ऑल्टरनेट यूनिट देखना चाहते हैं अपने इनवॉइसेस में, तो इस ऑप्शन को यस करके इनेबल आप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है शो एक्चुअल क्वांटिटी। जैसे कि मान लीजिए आपका ऐसा बिजनेस है जहाँ पे कि आप बाय वन गेट वन या फिर बाय टू गेट थ्री इस, इस तरीके का अगर आप ऑफ़र चलाते हैं तो वहाँ पे आपको शो एक्चुअल क्वांटिटी करना चाहिए, जहाँ पे कि आप दो सेल करते हैं और दो फ्री में देते हैं। तो इसीलिए हमें दो कॉलम रखने होते हैं जिसके लिए कि शो एक्चुअल क्वांटिटी को आप इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए show rate, show bill wise details. अगर आप बिल वाइज डिटेल्स चाहते हैं अपने इनवॉइसेस पे तो उसको भी आप इनेबल कर सकते हैं यस प्रेस करके, अगर चाहिए तो। अदरवाइज़ इस ऑप्शन की रिक्वायरमेंट बहुत ही कम होती है। तो आप लोग के कमेंट्स में पढ़ती रहती हूँ, आप लोग को thank you कहना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स आप लोग करते हैं। उसके बाद देखिए शो गोडाउन नेम। अगर आपका ऐसा कंपनी है जहाँ पे कि मैन्युफैक्चरिंग होती है और आप अपने इनवॉइसेस पे गोडाउन का नेम भी प्रिंट करना चाहते हो तो गोडाउन का नेम भी आप वहाँ पे पुटअप कर सकते हो इस ऑप्शन को इनेबल करके। नेक्स्ट है शो पार्ट नंबर। मान लीजिए कि आपकी कोई ऐसी manufacturing home appliances, electrical home appliances की कंपनी है जहाँ पे कि आपका रॉ मटेरियल उसके पार्ट होते हैं, तो पार्ट कोड जो होता है वो शॉर्टकट में प्रोडक्ट का जो है वो आप मान सकते हैं कि एक कोड लैंग्वेज होता है स्टॉक का। तो वो कंपनीज़ हैं, काफ़ी कंपनीज़ जो होती हैं बड़ी-बड़ी वो रखती हैं। तो अगर आप चाहते हैं आपके इनवॉइसेस पे पार्ट कोड, आइटम का पार्ट कोड शो, तो इस ऑप्शन को जैसे ही आप यस करेंगे, देखिए आपको मान लीजिए कि ये बैग है, इसका पार्ट कोड है ज़ीरो ज़ीरो वन, तो पार्ट कोड भी आप टाइप कर सकते हैं अपने इनवॉइसेस के ऊपर। तो इस ऑप्शन को इनेबल करना चाहें तो इनेबल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं।
और डिसेबल करना चाहते हैं तो नो कर दीजिए। Show additional description for stock item, मान लीजिए कि कोई भी आपका ऐसा स्टॉक है जिसका कि आप डिस्क्रिप्शन उस स्टॉक के नीचे मेंशन करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो आपके इनवॉइसेस के भी ऊपर प्रिंट हो के आ जाए, तो वो भी आ सकता है। इस ऑप्शन को आप यस करेंगे। जैसे देखिए स्टॉक आइटम पे एंटर प्रेस करते ही यहाँ डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं, जिसमें कि अगर आप कलर मेंशन करना चाहते हैं, पैकेजिंग मेंशन करना चाहते हैं, यानी कि स्टॉक आइटम से रिलेटेड कोई भी डिस्क्रिप्शन अगर आप मेंशन करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो आपके इनवॉइस में प्रिंट हो, तो इस तरीके से इस ऑप्शन को यस करके आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है show additional description for ledgers, यानी कि यहाँ पे जो मान लीजिए कि आप कोई सर्विस प्रोवाइड करते हैं, कोई सर्विस सेल करते हैं जिसमें कि आपको लेजर में डिस्क्रिप्शन मेंशन करना होता है। जैसे कि मैंने स्टॉक में आपको शो किया कि कैसे मेंशन करना है, उसी तरीके से आप लेजर में भी कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन को यस करके आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है display name for stock item. अगर आप अपने स्टॉक आइटम के लिए मान लीजिए कि कोई स्टॉक आइटम है तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं, नेम, एलियास, एलियास नेम, कोई पार्ट कोड करके आप बाद में स्टॉक आइटम का नाम रखना चाहते हैं, इस तरीके से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है शो नरेशन। इस ऑप्शन को यस करके आप अपने इनवॉइसेस में नरेशन को इनेबल कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने इनवॉइस में कुछ नरेशन टाइप कर दिया है। अब मैं आपको शो करती हूँ, ये जो नरेशन है वो आपको अपने इनवॉइस पे शो होगा। तो यहाँ प्रीव्यू पे हम जाते हैं, नीचे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पे रिमार्क के अंडर में जो मैंने नरेशन टाइप किया था वो नरेशन आपको यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से अगर आप इनवॉइस में नरेशन मार्क करना चाहते हैं, कोई रिमार्क डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं इस तरीके से, जैसे मैंने आपको शो किया। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है स्टैचुरी डिटेल्स, यानी कि जो टैक्सेशन से रिलेटेड डिटेल्स होते हैं वो अगर आप अपने इनवॉइसेस में प्रिंट करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है show rate of duty for stock item, अगर आप इसको करना चाहते हैं तो यस कर लीजिए एंटर प्रेस करके। उसके बाद नेक्स्ट है show item GST details, item wise GST details. मान लीजिए कि कोई काफ़ी बड़ा बिल है जिसमें कि मान लीजिए ट्वेंटी आइटम्स है और हर आइटम के जो टैक्स रेट है अलग-अलग हैं, तो आइटम वाइज भी आप जीएसटी डिटेल जो है वो इनेबल कर सकते हैं। Show GST rate in percentage wise, उसको भी यस कर सकते हैं। एचएसएन वाइज समरी, उसको भी यस कर सकते हैं। Show GST एनालिसिस उसको भी यस कर सकते हैं और एच एस एन का जो समरी है उसको भी। इन सारे ऑप्शंस को यस करके मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे आपके इनवॉइस पे शो होगा। तो यहाँ जब जैसे आप देखेंगे नीचे आपको एच एस एन से रिलेटेड डिटेल्स शो होंगी, जहाँ पे कि किस प्रोडक्ट पे कितना एच एस एन है और किस किस एच एस एन पे कितना परसेंटेज वाइज है वो भी आप देख सकते हैं। आइटम वाइज परसेंटेज है तो वो भी आप देख सकते हैं कि किस किस किन किन आइटम पे कितना कितना परसेंटेज टैक्स अप्लाई है। तो सेपरेटली आप कॉलम भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है show L T bond details भी आप मेंशन कर सकते हैं। सो, इसी तरीके से मुझे पता है कि आप लोग मेरी वीडियो वॉच करते हैं और मेरी वीडियोस हेल्पफुल होती हैं आपके लिए, तो इसको आप आगे भी शेयर कर सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं जिनको भी इन ऑप्शंस की ज़रूरत है, वीडियोस की ज़रूरत है। नेक्स्ट ऑप्शन है हेडर इंफॉर्मेशन। तो इसमें टाइटल होता है और मान लीजिए कि कोई इनवॉइस है जिसमें कि हेडर इंफॉर्मेशन जो टॉप पे इंफॉर्मेशन होता है उसमें अगर आप जो टैक्स इनवॉइस है उसका टाइटल आप क्या रखना चाहते हैं, टैक्स इनवॉइस रखना चाहते हैं, सेल्स इनवॉइस रखना चाहते हैं, तो इस तरीके से एंटर प्रेस करेंगे जब इस पर तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है। तो मान लीजिए मैंने टैक्स इनवॉइस कर दिया है। अब प्रिंट प्रीव्यू में आपको शो करती हूँ। अब देखेंगे आप इनवॉइस की मीड में टैक्स इनवॉइस शो हो रहा है। इस तरीके से सेल्स इनवॉइस भी अगर आप चाहें तो सेल्स इनवॉइस भी कर सकते हैं टाइटल में, एज ए टाइटल जो भी आप इनवॉइस से प्रिंट करना चाहेंगे वो आपको यहाँ पे शो होगा। तो इस तरीके से ओम नमः शिवाय, कई लोग जय माता दी, इस तरीके का भी टाइटल मिडल में शो करते हैं इनवॉइस के, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसी तरीके से इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो हम देख लेते हैं। तो देखिए टाइटल फॉर ऑप्शनल वाउचर, यानी कि अगर आप अपने सेल्स इनवॉइस को एज अ परफॉर्मा इनवॉइस भी अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। उसका जो टाइटल आएगा वो परफॉर्मा इनवॉइस आएगा जो भी आप देंगे। मान लीजिए कि आपने सेल्स इनवॉइस बनाया और आप उसको as a proforma invoice convert करना चाहते हैं तो वहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं एज अ प्रोफार्मा इनवॉइस। उसके बाद देखिए optimise printing in save paper, तो ऑप्टिमाइज ऑप्शन का भी आप यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आप जो पेपर है उसको सेव कर सकते हैं। मान लीजिए कोई काफ़ी बड़ा इनवॉइस है तो वो 10 पेज में जा रहा है तो ऑप्टिमाइज ऑप्शन का यूज़ करके उस इनवॉइस को आप 8 पेजेस में, 7 पेजेस में ले सकते हैं। 2-3 पेपर्स जो है वो आपके सेव हो जाएंगे। इसी तरीके से आप लोग के कमेंट्स में पढ़ती हूँ, बहुत अच्छे कमेंट्स आप लोग के होते हैं। कोई क्वायरी होती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, नो डाउट मैं उसका रिप्लाई दूंगी, डेफिनेटली दूंगी। अब नेक्स्ट हम आगे बढ़ लेते हैं।
उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है जो प्रिंटिंग कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड, नेक्स्ट ऑप्शन है कंपनी डिटेल्स। तो यहाँ पे जो कंपनी की डिटेल्स हैं, जैसे कि कंपनी का जो लोगो हो जाता है, कंपनी शो कंपनी लोगो, कई सारी कंपनीज अपने लोगों को सेल इनवॉइस के ऊपर प्रिंट करते हैं। सो that इससे क्या होता है, कंपनी का इम्प्रेशन काफ़ी अच्छा जाता है। तो इसीलिए काफ़ी सारी कंपनीज जो हैं वो अपने कंपनी के जो लोगों को प्रिंट करती हैं। अगर आप करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर सकते हैं। शो कंपनी लोगो, इस ऑप्शन को आप यस कर लीजिए। और उसके बाद आपको यहाँ पे पाथ जो है वो पेस्ट करना होता है। तो जो इमेज का पाथ है स्पेसिफाई आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कहाँ से आप पाथ देना चाहते हैं, स्पेसिफाइड करना चाहते हैं। इसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप सर्च कर सकते हैं company logo video by Suman education hub. इस तरीके से आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। उसमें मैंने डिटेल में आपको बताया है कि किस तरीके से, किस तरह से आप अपने कंपनी लोगों को अपने इनवॉइस, सेल्स इनवॉइस पे कैसे सेट कर सकते हैं। तो वो डिटेल में आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि कैसे आपको अपने कंपनी लोगों को सेट करना है। किसी भी वाउचर पे आप कर सकते हैं, तो सारे वाउचर पे जा जा के आपको करना होता है उसकी सेटिंग। उसके बाद इमेज पाथ जो है वो इमेज पाथ आपको देनी होती है, जो भी आपका जो कंपनी का लोगो होता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है शो कंपनी नेम। कंपनी का नेम शो करना है तो आप कर सकते हैं। जो कंपनी का एड्रेस होता है उसको अगर करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर सकते हैं। शो बैंक डिटेल, अगर आप चाहते हैं कि आपके इनवॉइस के ऊपर आपकी कंपनी का करेंट बैंक अकाउंट का डिटेल प्रिंट हो तो वो कैसे शो होगा, सो that आपको अगर पेमेंट लेना है तो इजीली आपका पेमेंट भी मिल जाए। और आपके इनवॉइसेस के ऊपर जब आपके बैंक का डिटेल होगा तो इजीली जो सामने वाली पार्टी है उसको इजीली आपके बैंक का डिटेल मिल जाएगा। तो बैंक डिटेल पे जैसे ही आप यस करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं, आपको यहाँ पे लिस्ट ऑफ बैंक्स शो हो रहे हैं। आप यहाँ से आपको अपने बैंक को चूज़ कर लेना है और जिस भी बैंक को आप सेट करना चाहते हैं वो बैंक आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे प्रीव्यू में आपको मैं यहाँ पे शो कर रही हूँ कि जो हमने अभी कॉन्फ़िगरेशन किया है वो उस कॉन्फ़िगरेशन का जादू हुआ है या फिर नहीं। तो आप स्क्रीन पे देखेंगे तो यहाँ देखिए जो जादू है वो हमारा जादू चल गया है, यानी कि जो हमने बैंक डिटेल अपडेट किया था वो हमारे सेल्स इनवॉइस पे हो चुका है। तो इसी तरीके से आप भी अकाउंटिंग में जादू कर सकते हैं, जादू के साथ वर्क कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में शो किया। इसी तरीके से कैसे सारे ऑप्शंस को हम वन बाय वन देखने वाले हैं।